नई संसत भवन का उद्धाटन तो 28 मई को होगा लेकिन पीयम मोदी की स्क्रिप्ट पहले ही लीख हो गई बड़ा बलंडर हुआ है प्रधावन मंदरी नरेद्र मोदी ने तो अभी आक्टिंग भी नहीं की लेकिन वीडियो तो पहले ही जारी हो गया इन दावों के साथ एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल है और भाजपा की खूब वजियत करवा रहा है वीडियो देखकर तो ऐसा लग रहा है कि मानो भाजपा आईटी सिल्की कत्त तोर पर मोदी जी से कुछ नाराजगी रही होगी वरना ऐसा करने का मतलब ही क्या बनता है तो क्या माजरा है और अब कैसे डामज कंट्रोल किया जा रहा है आपको बताएंगे लेकिन पहले आप वीडियो देखिए जिसे काईदे से तो 28 मई नई संसत भवन के उदगाटन पर जारी होना था लेकिन पहले ही सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया है क्या कुछ है इस वीडियो में इस प्रयाक राज के इलाहबाद संगराने में पाया गया सेंगूल तमिल शब्द तो आप इस वीडियो में देख सकते हैं इसमें सेंगूल की जो महत्त्व है उसको बताया जा रहा है उसी के साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी कितने दूर दर्शी है और कितनी गहनता से ज भी सोच रहे होंगे कि इसमें मोदी जी की तस्वीरों की जगा ये आखिर लिखा क्या हुआ है तो आपको बता दें कि ये जो वीडियो है ये कथत तोर पर एक टूल किट है एक वीडियो है जिसका पॉर्मेट तयार किया गया है अभी किसी तरह का कोई काम भी नहीं हुआ ह उद्गाटन भी नहीं हुआ है मोदी जी की तस्वीरे भी नहीं आई है लेकिन वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल हो गया है दरसल आपको बता दूं कि एक प्रीती गांधी है जो की भारती जंता पार्टी की कारिकरता है मैडम ने वीडियो को शेयर कर दिया है वीडियो जैसे ही वाइरल हो गया गल्ती हो गई है यह पता चला तो डिलीट कर दिया लेकिन डिलीट होने के बावजूद यह वीडियो वाईरल हो गया है और पत्रकारों ने और कॉंग्रिस में तगडा हमला बोला है वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से प्रदान मंत्र नरेंद्र मोदी की चवी और उनकी तस्वीरों को चमकाने उनको चेहरा चमकाने की पूरी विवस्था की गई है फिलाल वीडियो की कुछ आपको लाइन्स भी दिखा देती हूं आप देखें इसमें लिखा हुआ है इमेज ऑफ हॉनरेबल पीयन इन फॉट्फुल मोड यानि कि यहां पर वह तस्वीर लगानी है उत्गाटन समारों की जिसमें प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी कुछ गहनता से सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं अभी आप सोचें कि अभी सोचा भी नहीं अभी गाटन भी नहीं हुआ है लेकिन स्क्रिप्ट पहले ही तयार है कि पीयम मोदी को क्या करना है इस वीडियो से इतना तो फिलाल साफ होता हुआ नजर आ रहा है एक और देखिए लाइन इसमें लिखा है कि हॉनरेबल पीयम वोकिंग रिस्पेक्पुली इन दा मिडिस्ट ओप दर ग्रूप यानि कि प्रधान मंत्री जो ग्रूप चल रहा है उसमें बिलकुल बीचो बीच में चल रहे हैं वो वीडियो या फिर की तस्वीर इस जगा प पर लगानी है तो जिसने कतित तोर पर राष्ट पती को ही साइड कर दिया हो वो लोग सबाय स्पीकर को अगर साइड में चल वाले तो कोई बड़ी बात नहीं होगी खैर यहाँ पर मुद्दा यह नहीं है मुद्दा यह है कि आप देखिए कि बिजेपी की कार्यकरता प्र सब्सक्राइब करने वाले इस्थापित करने वाले हैं उसका महत्तो जानिये लेकिन महत्तो तो देखिए आखिर किस बात का पता चल गया कि मोदी जी के नाम पर किस तरीके से कथे टूल किन्ट तयार किया जाता है अब वीडियो वाइरल हो गया है तो लोगों ने खुब लिखते हैं कि आईटी सेल के एक कर्मचारी का बॉस से सेलरी को लेकर जगडा हो गया जो गालिया वो इंटरनेट पर देता था वो बाव बॉस ने उसको ही सुना दी कर्मचारी का माथा ठनक गया और उसने 28 मई को रिलीज होने वाला अगपका वीडियो लीक कर दिया है इस कहाँ पर सोचेंगे कहाँ पर चलेंगे वो सब क्यूँ लिखे हुए है बताया गया है कि क्या करना है क्या नहीं करना है वीडियो जारी हो चुका है लोग मज़े भी ले रहे आप देख सकते कि कैसे लोगों का कहना है कि भाई लग रहा है ऐसा कि IT CELL का जो कार्मचारी है वो नाराज हो गया इसलिए वीडियो निकाली गई है राण विजे सिंग है पत्रकार है वो भी लिखते हैं कि बड़ा ब्लंडर हो गया है BJP सोशल मीडिया का एक वीडियो जारी हो गया यह वीडियो संसक्के उठगाटन के दिन जारी होना था वीडियो में PM मोदी की इमिज को चमकाना था आज ही जारी कर दिया गया PM मोदी की तस्वीरों के बिना तो प्रधार मंद्री नरेद्र मोदी की तस्वीरें अभी नहीं लगी है वीडियो में आप देख सकते हैं उतकर सिंग हैं पत्रकार हैं वो भी लिखते हैं मजे लेते हैं कि मैं नहीं मानता कि पीय मोधी पहले से तयार स्क्रिप्ट के हिसाब से कैमरे के सामने आटिंग करते होंगे ये निश्चित तोर पर उन्हें बदनाम करने की गहरी साजिश है तो प्रधान मंत्री नरेद्र मोदी कैसे अपना सोलो फोटो शूट करवाते हैं ये किसी से नहीं छुपा हुआ है तरह तरह की तस्वीरे निगल कर सामने आती है भयंकर भीड भड़का भी हो पिर भी मोदी जी की सिंगल तस्वीरे निगल कर सामने आती है कि मोदी जी कहां चल रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं आप अच्छे से जानते हैं कि PM मोदी का चेहरा भाजपा कैसे चमकाती है लेकिन इस बार जो ये वीडियो संसत के उद्गाटन के पहले जारी हो गया है इससे चेहरा चमकना तो दूर की बात है आप देख सकते हैं कि कैसे कत्त तोर पर फजिहत हो रही है कॉंग्रेस नेता सुप्रिया श्रीनेत्र हैं हो भी इस वीडियो पर लिखती है कि अमित मौलवी है तुमने तो महामानों को हीरो बनाने का टूल के गलती से पहले ही जारी कर दिया तो अमित मौलवी है भाज बीजेपी आईटी सल के मुखियां है यानि की हैड है आगे लिखा है कि ये वीडियो तो 28 को आना था बड़ी जल्दी में थे तुम आधा अधूरा वीडियो डाल दिया अभगत और चरट चुम्बक 28 को एक साथ कौन सा वीडियो लगाएंगे पर हसी तो ये दो लाइन पढ़कर आई पी एम मोधी इन थौटफुल मोड और पी एम वोकिंग रिस्पेक्फुली इन मिटिस्ट अफ दा ग्रूप यानि इनकी प्रधान मंतरी सोच रहे हैं और ग्रूप में चल रहे हैं ये तक लिख दिया गया है तस्वीरे निकल कर आती क्यों लिख देते सरफ पी एम मोधी भी लिख दिया होता तो भी इतनी वजियत ना होती लेकिन आप देखिए बकाईदा ये भी बताया गया है कि प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी क्या कर रहे हो उस पोस की कहाँ पर तस्वीर लगानी है वो लिखा गया है आगे इसमें लिखा है कि इतने डिटेल डिस्क्रिप्शन तस्वीरे और शूट्स के मतलब भारत के प्रधान मंतरी का हर कदम फेक न्यूस फैक्टरी की टूलकिट नरधारित करती है तरह सारा है कितना भी रंग पोत लो फरजी सभी तो फरजी ही रहेगी धुस्त हो जाती है तो वीडियो निकल कर सामने आया सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ प्रीती गादी जो कि भारती जंता पार्टे की कारे करता है अब भी बिचारी इतनी परिशान होंगी आज आप समझ सकते हैं कि जो वीडियो वाइरल हो गया है पूरा का पूरा श्रे उनी को जाता है मैडम ने सबसे पहले वीडियो शेयर कर दिया और बिल्कुल दिमाग ने लगाया अब फिलाल उन्होंने वीडियो डिलीट भी कर दिया है लेकिन वीडियो वाइरल हो चुका है पत्रकारों ने और कॉंग्रेस ने घेर लिया है इस वीडियो पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें वीडियो को जादा से जादा शेयर करें सब्सक्राइबर पर दबाया है बलाइक दबाया है तक कि हर कबर की नोटिफेकेशन आप तक पोहसती रहें मैं प्रिंग का आप देख रहे थे ऑनलाइन य सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाया है